One U I three point five को डिच करके इस बार सैमसंग ने वन यू आई का 3.1.1 इंट्रोड्यूस किया हुआ है।
This is One UI 3.
लेकिन ऐसी बातें कही जा रही थी कि इस वर्जन के साथ हमें कुछ ज़्यादा बड़े चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, जो कि बात श्योर भी थी। लेकिन इस वीडियो में आपके साथ कुछ official features शेयर करने वाला हूं और आपका ये डाउट दूर हो जाएगा कि क्या इसमें एक ह्यूज चेंज हमें देखने को मिलने वाला है या नहीं। अब जिस तरह का स्प्लिट स्क्रीन के बारे में आपने पहले सुना होगा और मैंने भी इसके बारे में वीडियो बनाई हुई थी और अडेप्टिव यूआई या स्प्लिट यूआई कुछ इस तरह की इंफॉर्मेशन पहले बाहर निकल कर आई हुई थी। और यहाँ पर इसका मेन मोटिव ये था कि जैसी भी आपके स्मार्टफोन की स्क्रीन होगी उसके अकॉर्डिंग आपका जो यूआई है या यूज़र इंटरफेस है वो अडेप्ट करने वाला है। अब कुछ उस तरह की ही चीज़, मतलब उससे कुछ मिलती जुलती चीज़, या हो सकता है कि यही वो चीज़ थी और उसे पहले ज़्यादा हाइप बनाया जा रहा था। स्प्लिट यूआई में अब हमें तीन ऐप्स का सपोर्ट one U I 3.1.1 के साथ बिल्कुल देखने को मिल जाता है। काफ़ी सीमलेसली टास्क बार से उठाकर आप इन ऐप्स को काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो हाँ, यहाँ पर मल्टी विंडोज़ के हिसाब से आप एक स्क्रीन पे तीन काम बिल्कुल कर पाएंगे, जो कि मतलब काफ़ी कन्वीनियंट चीज़ लगती है और आपके यूजेस में बिल्कुल भी बाधा ये नहीं डालने वाली है। टास्क बार विंडोज़ में भी इस तरह की इंप्रूवमेंट्स हमें देखने को मिली हैं। काफ़ी वाइड तरीके से आप हर चीज़ को कस्टमाइज़ कर सकेंगे, यानी कि जो आपका टास्क बार का विंडोज़ होगा उसको आप कस्टमाइज़ कर पाएंगे, वहां पर अच्छे तरीके से ऐप्स को यूज़ कर पाएंगे। तो हाँ, ये दोनों चीज़ें जो हैं आपस में मिलती जुलती हैं। तो मल्टीटास्किंग को यहाँ पर सैमसंग ने बिल्कुल ध्यान में रखा है ताकि इस वर्जन के साथ आपका एक्सपीरियंस मल्टीटास्किंग के बारे में बिल्कुल भी बेकार ना हो। अब जो यूआई है काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड इस बार हमें बिल्कुल देखने को मिला है और ऐसा बताया जा रहा है कि स्पेशली फ्लैगशिप डिवाइसेस के लिए वन यू आई के 3.1.1 का जो वर्जन है उसको काफ़ी ऑप्टिमाइज़ किया गया है, यानी कि हर एक स्क्रीन के अकॉर्डिंग, चाहे आपका स्मार्टफोन का साइज़ छोटा हो या बड़ा हो, उसके अकॉर्डिंग इसे ऑप्टिमाइज़ किया गया है ताकि जब भी आप कंटेंट देखते हो, गेमिंग वगैरह करते हो या जो आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो अच्छा बना रहे। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रही है तो ज़रूर एक लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं। और इसके बाद इमेजेस को कैप्चर करने के बाद का जो एक्सपीरियंस है वो सैमसंग ने और एनहांस कर दिया है, जैसा कि आप इस ऑफिशियल टीजर में देख ही सकते हैं।
Let's see photos. Let you take photos like never before.
तो जब आप एक बार अपने पिक्चर्स को क्लिक करने जाओगे तो वहाँ पर पहले क्या होता था कि आपको उन इमेजेस को कैप्चर करने के बाद गैलरी में डायरेक्ट जाना पड़ता था, यानी कि इस तरह से क्लिक करके।
Your own new capturing experiences. You can see a preview of your photos and videos along with the final shot, all at the same time. You can even share your photos instantly without entering the gallery.
लेकिन अब यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यानी कि जो आपकी इमेजेस होंगी वो साइड में आपको बिल्कुल देखने को मिलने वाली है, यानी कि बिना गैलरी को ओपन किए जो इमेजेस हैं उनका प्रीव्यू आपको मिल जाएगा।
That's the difference between good and
तो हाँ, ये भी एक कन्वीनियंट चीज़ मुझे यहाँ पर बिल्कुल देखने को मिल जाती है। मैसेज और जो नोटिफिकेशन वगैरह हैं वो भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से मैनेज किए गए हैं, यानी कि अब आपको यहाँ पर कुछ और ऑप्शन मिल जाएंगे।
your messages and notifications organized.
ज़्यादा ह्यूज बड़ा चेंजेस तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन अच्छे तरीके से आपको यहाँ पर ऑप्टिमाइज्ड सिनेरियो बिल्कुल देखने को मिलने वाला है।
Find what you're looking
साथ ही easy to use one handed mode भी मिलने वाला है।
And the all-new ultra-responsive dark screen,
तो अब जो वन हैंडेड मोड है उसको और ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ किया गया है यूजर्स की प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग।
even with one hand. It's all thanks to its slimmer size.
और मुझे लगता है कि जो इसका साइज़ है वो रिसाइज करके थोड़ा सा छोटा किया जाएगा ताकि वन हैंडेड ऑपरेशन यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से हो।
What about when you want?
ओवरऑल यूआई को इस बार स्टेबल और ऑप्टिमाइज किया गया है और one U I three point one से ये एक कदम आगे जाने वाला है हर एक चीज़ के मामले में।
और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि लैब का ऑप्शन भी एक सेटिंग में ऐड किया गया है, तो यहाँ पर नई नई जो चीज़ें आएंगी तो वो इस लैब के अंडर ऐड होंगी, जैसे कि क्विक पैनल वगैरह या जो फोल्ड में हमें फ्लेक्स मोड वगैरह मिलता है, तो कुछ इस लैब में हमें बिल्कुल देखने को मिलने वाला है, तो कुछ यूनिक चीज़ें आ सकती हैं।
You can enjoy even more options when you turn on new capabilities from Labs. Explore exciting new additions that make the portable easier to use, like the test.
अब बहुत सारे स्मार्टफोन्स में इसका अपडेट हमें बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है। मे बी अगस्त के एंड से एस ट्वेंटी वन सीरीज़ में इसका अपडेट आ जाएगा और सितंबर में नोट ट्वेंटी और उसके बाद जो भी बाकी स्मार्टफोन्स हैं उनमें हमें ये अपडेट देखने को मिलने वाला है। तो आप मेरे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को आप प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी आपके स्मार्टफोन से रिलेटेड कोई इस तरह की इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको सबसे पहले बता दूं। मैं आपसे मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।